Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपने YouTube channel IQ students point. So guys, जो बीए प्रोग्राम सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनके पास एक एडिशनल सब्जेक्ट में इंग्लिश दी गई है और वो इंग्लिश है Media And Communication, ठीक है। सो एक बार इसका सिलेबस रिमाइंड करते हैं और इसके यूनिट वन जो है इंट्रोडक्शन टू मास कम्युनिकेशन, इसमें टू टॉपिक्स हैं एंड उसके बाद टॉपिक्स फॉर स्टूडेंट प्रेजेंटेशन, उन्हीं टॉपिक के बिहाफ पर जो प्रेजेंटेशन देनी है स्टूडेंट को वो है, ठीक है। सो इसमें सिलेबस में कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है। यूनिट वन पर ध्यान दीजिए, mass communication and globalisation, forms of mass communication, ठीक है। सेकेंड यूनिट है आपकी एडवर्टाइजमेंट, इसमें टाइप ऑफ एड्स हैं, एड्स एथिक्स हैं, how to create ad story boards, ठीक है। ये आपकी सेकेंड यूनिट एडवर्टाइजमेंट के लिए है। थर्ड यूनिट Media राइटिंग के लिए है कि script writing, writing, newspaper editing वगैरह कैसे होती हैं, वो सारी चीज़ें हैं। एंड उसके बाद लास्ट यूनिट है आपकी introduction to cyber media and social media, ठीक है। सोशल Media और साइबर Media क्या है, कैसे इसका यूज़ होता है, क्या होता है, क्या नहीं होता है, वो सारी चीज़ें आपको इसके अंदर पढ़नी है। सो, हम जो इस क्लास में डिस्कस कर रहे हैं वो है इस सब्जेक्ट के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। सो, ये जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल अपने पेपर से पहले ज़रूर इसको देखकर पढ़कर जाना, क्योंकि मैंने जो बीए पॉलिटिकल ऑनर्स के स्टूडेंट्स के लिए जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए थे उनमें से मैक्सिमम मैक्सिमम क्वेश्चन आया था, ठीक है। सो, मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ आप इसको पढ़ के जाना, अच्छे से रिवाइज़ करके, एंड अपने फ्रेंड्स और सिबलिंग्स के साथ भी शेयर करना ताकि वो बच्चे भी पढ़ सकें। सो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, write a review of film you saw recently four to five paragraph. उस फिल्म के बारे में लिखो जो आपने अभी रिसेंटली देखी है, चार या पाँच पैराग्राफ के अंदर आपको लिखनी है, ठीक है। और मतलब इसी के साथ एक दूसरा ऑप्शन दिया गया है, अगर आपको ये नहीं करना है तो दूसरा कौन सा करना है, write a blog on recent human rights violation world's wide, ठीक है। अगर आपको ये नहीं करना है कि आपने अभी कौन सी मूवी देखी, हालाँकि ऐसा कोई बच्चा नहीं है जिसने मूवी नहीं देखी हो, है पेपर तो जाए भाड़ में, मूवी देख लो पहले सारे। खैर चलो कोई ना, अब तो पेपर भाड़ में नहीं जा सकते, अब तो सर पर ही है। तो आपने जो भी रिसेंटली मूवी देखी हो, पुष्पा है या फिर और भी जो अभी रिसेंटली मूवीज़ आई हैं, या आप जिसके ऊपर फ-, फाइव पैराग्राफ्स अच्छे से लिख सकते हो, ठीक है। ज़रूरी नहीं है जो अभी अभी फिल्म आई है आप उनके बारे में लिखो, कोई ऐसी मूवी सोच कर लिखना जिसके बारे में आपको पता हो, पूरे पांच पैराग्राफ्स के अंदर आप उसको ठीक से लिख सको। पैराग्राफ का मतलब यहाँ आ जाता है कि एक शॉर्ट पैराग्राफ आपको लिखना है, आधे पेज पर मत चले जाना। मतलब जैसे कि शीट आपकी रेक्टेंगुलर साइज़ में होती है, ठीक है, तो उस शीट के एक पेज पर दो पैराग्राफ आने चाहिए, इतना इतना आप पैराग्राफ लिखना, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा भी पैराग्राफ बढ़ जाता है तो कोई इशू नहीं है, आप उसको बढ़ा लेना।
ठीक है, जैसे सबसे, जो सबसे अच्छी आपके दिमाग में बैठी हुई हो कि कौन सा कैरेक्टर था, उस कैरेक्टर का नेम क्या था, डायरेक्टर कौन था, वगैरह वगैरह, तो ये सारी चीज़ें आपको उसके अंदर लिखनी पड़ेंगी। वो मूवी क्या मैसेज देती है, क्या चीज़ उससे समझ आता है, वो चीज़ भी आपको इसके अंदर लिखनी पड़ेगी। क्योंकि ये जो है बेसिक नॉलेज के लिए क्वेश्चन दिए जाते हैं कि बच्चा जो है मूवीज़ भी किस वे में देखता है, ठीक है। तो ये नहीं कि सिर्फ एंटरटेनमेंट की वे में देखी और छोड़ दी, आप उसको डीपली समझ कर फिर लिखना। और दूसरा जो है कि अभी human right violation world wide पर जो ब्लॉग बना सकते हैं या कुछ भी है तो वो आपको बतानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the advantages and disadvantages of Facebook. ठीक है, ये सोशल Media वाला जो आपका यूनिट है उसके अंदर से आया है। Discuss your answer with appropriate example. तो आप लोगों को फेसबुक के यूज़ का क्या हेल्प हो सकता है, कैसे उसकी डिसएडवांटेजेस हैं और एडवांटेजेस हैं वो लिखनी है, उनके साथ एग्जाम्पल्स भी आपको लिखने हैं। ठीक है, कि थोड़ा बहुत मैं इसमें ही आपका बता देती हूँ। जैसे कि आपको फेसबुक के बारे में लिखना है तो आप डिसएडवांटेजेस एडवांटेजेस के लिए बीच में लाइन बना देना, या फिर जैसा आपका दिल करे कि पहले एडवांटेजेस लिख देना फिर बाद में डिसएडवांटेजेस लिख देना, डो डजेंट मैटर, आप बीच में लाइन बनाकर भी लिख सकते हो और वैसे भी लिख सकते हो। तो फेसबुक की ज़्यादा मोबाइल यूज़ करने से, फेसबुक मतलब सोशल Media एक ऐसी चीज़ है, इसके अंदर इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप या आपका यूट्यूब है, ट्विटर है, फेसबुक है, सभी चीज़ें एक ऐसी चीज़ हैं जिनको अगर आप लेकर बैठो तो आपके तीन चार घंटे कहाँ गायब हो जाते हैं आपको खुद नहीं पता लगता। ठीक है, तो ये डिसएडवांटेज है। बच्चों, छोटे बच्चे जो हैं मोबाइल में फेसबुक वगैरह लॉगिन करते हैं या फिर उनसे मतलब एक तरीके से गलत चीज़ सीखते हैं, गलत चीज़ें देखते हैं, या फिर बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो, अ, उसमें पड़ जाते हैं साइबर क्राइम वगैरह में, तो वो चीज़ें भी आ सकती हैं इसके अंदर। एंड एडवांटेजेस तो आप लोगों को पता ही है कि न्यूज़ वगैरह अपडेट होती जाती हैं, क्या किस जगह हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, वो भी सब कुछ आपको अच्छे से इन्फॉर्म हो जाता है। इसी के साथ में दे रखा है write an essay on cinema as a powerful mean of communication. ठीक है, कि आप लोगों को एक छोटा सा एसे लिखना है। अब यहाँ बात आती है कि मैम अगर हमें एसे के लिए वर्ड लिमिट नहीं दी गई है तो हमें कितना पेज का लिखना है। देखो वर्ड लिमिट नहीं दी गई है तो आप लोगों को टोटल तीन से ज़्यादा पेजेस का ये लिखना है कि हिंदी सिनेमा, सॉरी सिनेमा जो है हमें क्या पावरफुल मीन ऑफ कम्युनिकेशन देता है। अब इस आंसर में आपको क्या लिखना है कि भाई सिनेमा एक ऐसी चीज़ है जिससे जब से ये बना है तब से आज तक कोई ना कोई मैसेज हमें अच्छा या बुरा देता हुआ है। ठीक है, तो बुरे इन the sense कि मतलब, अ, कुछ फिल्में अच्छी भी नहीं होती हैं, कुछ टीनेजर्स के लिए नहीं होती हैं, अडल्ट के लिए होती हैं। इसके अंदर जो ए यू ए वी ये सारी चीज़ें की यूज़ किए जाते हैं जो पिक्चर के स्टार्टिंग में आता है, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो हमारा ये बताती है कि किस तरीके से मूवीज़ किसके लिए बनाई गई हैं, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, या सब देख सकते हैं, वो सारी चीज़ें, ठीक है। दूसरी चीज़ ये वाली आ जाती है कि आपका पावरफुल मीन ऑफ कम्युनिकेशन कैसे है, कि सिनेमा आज के टाइम पे एक ऐसी चीज़ बन गई है जिससे हम बातचीत भी कर सकते हैं, उससे जो है एक इंसान इमेजिनरी वर्ल्ड के अंदर भी जा सकता है। डायरेक्टर उस जगह उस चीज़ों को ऐसे दिखाता है कि कभी-कभी हमें उससे ये भी याद आया था कि हमारे साथ भी ये हुआ था, या फिर कोई ना कोई मूवी मैसेज देती है, चाहे वो पेरेंट्स के लिए दिए, बच्चों के दिए, या किसी और के लिए दिए, लवर्स के लिए दिए, कपल के लिए दिए, दुश्मनों को दे, तो कोई ना कोई मैसेज ज़रूर देती है, ठीक है। तो ये जो है हमारा सिनेमा पावरफुल ऑफ कम्युनिकेशन इस वजह से बन पाया कि सिनेमा की हेल्प से हमें बहुत सारी चीज़ें बिना कम्युनिकेट करे भी पता लग गई, ठीक है। तो वो एक ऐसी चीज़ है जिससे बिना बातचीत करे सिर्फ देख कर ही हमें पावर मिली है कम्युनिकेशन की। अब आगे बढ़ते हैं, write a short essay on a promotional advertisement on television about 250 word, ठीक है। प्रमोशनल एडवर्टाइजमेंट क्या होते हैं? देखो एडवर्टाइजमेंट जो होते हैं बहुत तरीके के होते हैं। अब उसमें से प्रमोशनल एडवर्टाइजमेंट एक ऐसी चीज़ है जैसे कि मान लो मैंने इस टाइम पर एक कंपनी खोली और उसके अंदर मैंने टूथपेस्ट बनाए, ई, ठीक है, तो टूथपेस्ट बनाए। अब उसको बनाने के लिए अगर आप लोग यूट्यूब चलाते हो तो आपने देखा होगा कि एड्स आते हैं, सब कुछ होता है, ठीक है। टीवी देखते हो, टीवी के कोई चीज़ चल रही है उसके बाद ऐड आता है, कार्टून के बाद, सीरियल के बाद, मैच के बाद, सब चीज़ों के बाद। तो वो जो होते हैं वो होते हैं हमारे प्रमोशनल एड्स, कि प्रमोशन देकर एड्स करवाए जाते हैं, ठीक है। अब जैसे कि इस टाइम पर बहुत सारी चीज़ों के एड्स इतने ज़्यादा चल रहे हैं कि आपको हर वीडियो में ऐड के टाइम पर वही वाला ऐड दिखेगा। मतलब एक तरीके से यूट्यूब एक छोटा मोबाइल है जो एक छोटा टीवी के तरीके से, जो आप छोटे मोबाइल्स में, टैब में, लैपटॉप में, कंप्यूटर पे कहीं भी देख सकते हो। इनफैक्ट आप टीवी से कनेक्ट करके भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये जो है ना प्रमोशनल एड्स, वो हमारे यही वाले एड्स होते हैं। अब इसके अंदर ऑप्शन दिया है और करके कि discuss the relationship between newspaper and advertisement. अब इन दोनों के रिलेशनशिप बताने हैं कि कैसे हैं। पहले तो आप न्यूज़पेपर बताओगे कि उसके क्या वो है, फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। नुकसान तो खैर कोई नहीं है, तो फिर भी दिमाग में कोई आए तो आप लिख सकते हो। बाकी फिर आप बताओगे कि एडवर्टाइजमेंट होता क्या है, ठीक है। तो एडवर्टाइजमेंट क्या होता है वो सब बताने के बाद अब आप यहाँ पर जाकर न्यूज़पेपर और एडवर्टाइजमेंट दोनों को रिलेट करोगे और बताओगे कि न्यूज़पेपर के अंदर भी बिल्कुल टीवी, रेडियो और हमारा यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक सभी तरीके से एड्स भी दिए जाते हैं। और न्यूज़पेपर और एड्स का रिश्ता बहुत पुराना है, जब का है जब न्यूज़पेपर बने थे। अगर आप लोगों को पता है न्यूज़पेपर कब बनने शुरू हुए थे इंडिया में, तो आप लोगों को नॉर्मली पता ही है, सिनेमा वाले मैंने आपसे पूछा था सिनेमा के अंदर। बाकी वर्ल्ड के तौर पे कब बनने शुरू हुए थे ये मुझे कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। तो अगर आप उस चीज़ को मेंशन करते हो आंसर में तो और अट्रैक्टिव बन सकता है। देखो बच्चा, अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि टीचर आंसर नहीं पढ़ते हैं, ऐसे ही चेक कर देते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता है। टीचर आपका आंसर हंड्रेड एंड टेन परसेंट पढ़ता है, उसी के बिहाफ पर जो है वो आपको मार्क्स देते हैं। इसके अलावा कुछ और सोचने की बात नहीं है। अब आगे आते हैं write a short essay on promotional advertisement on television in about two fifty word. अब आपको शॉर्ट एसे लिखना है प्रमोशनल एड का जो टीवी पर दिए जाते हैं, ठीक है। अब जैसे प्रमोशन के लिए, अब यहाँ पर मैंने जैसे मान लो जो अभी कम खोल गया वो टूथपेस्ट की कंपनी खोली थी, ठीक है, अभी भी खोल रखी है, बंद नहीं हुई, वो छापा नहीं पड़ा उस पर। तो वो वाली चीज़ अब मुझे टेलीविज़न, यार मुझे ये ये चीज़ है ना कि मुझे यूट्यूब के साथ, पैम्फलेट्स के साथ, सब चीज़ों के साथ टेलीविज़न पे भी दिखाना है, क्योंकि अभी भी दुनिया की आधे से ज़्यादा आबादी टेलीविज़न देखती है मोबाइल की जगह। तो उस पर भी कि अब किस तरीके से आप जो है प्रमोशनल एडवर्टाइजमेंट दिखा सकते हैं, कर सकते हैं, सो वो वाली चीज़ें आपको इसके अंदर बतानी है। और discuss the advantages of email over all form of electronic communication in about two fifty words. Email के एडवांटेजेस लिखने हैं, ठीक है, कि ईमेल किस तरीके से किए जाते हैं, क्या है क्या नहीं है, ईमेल से क्या प्रॉफिट है, सारे एडवांटेजेस ही हैं, तो आप डिसएडवांटेजेस लिख ही नहीं सकते हैं जब पूछा ही एक चीज़ गई है तो, ठीक है। उसके बाद है define cyber media, how it is difficult from print media. Cyber media कैसे प्रिंट Media से इजी है, ठीक है। साइबर Media, अब आप लैपटॉप लेके बैठो, आपको अपनी कोई वो बनानी है, जैसे अपनी कॉपी बनानी है या कुछ है, तो आप उसके अंदर लिखते रहते हो, लिखते रहते हो, ठीक है, उसको फिर सेव कर लेते हो एक पीडीएफ बनाकर। वही चीज़ प्रिंट Media के लिए थोड़ी सी देरी लगती है, उसको छपाना, पहले लिखना, फिर उसमें करेक्शंस करना, फिर उसको छापना, सब करना, तो वो वाली चीज़ें थोड़ी डिफ़िकल्ट होती हैं, ठीक है। एक जो है वो तो डिफरेंस ये हो ही गया, बाकी अपने दिमाग से सोचो, नहीं आए तो मुझे बता देना, I definitely help you. Next इसी के अंदर है write a detailed report for your college magazine on the culture festival for your college, ठीक है, कि भाई आपका जो है यहाँ पर लिखना है, सॉरी इन your college, तो आप लोगों को यहाँ लिखना है कि आपके कॉलेज के अंदर एक फेस्टिवल हुआ है और उसके ऊपर रिपोर्ट बनानी है और मैगज़ीन में लगानी है। तो भाई आप लोगों को पता ही है रिपोर्ट लिखी कैसे जाती है, ठीक है। इधर आपका राइट हैंड साइड की तरफ डेट आएगी और लेफ़्ट हैंड साइड की तरफ आपका ऊपर इस कॉलेज का नेम मेंशन किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऊपर रिपोर्ट लिखा जाता है, फिर then आप रिपोर्ट लिखते हो एक छोटे से बॉक्स के अंदर और उस रिपोर्ट को मैगज़ीन के लायक बना देते हो कि मतलब एक छोटे से ब्लॉक होते हैं ना मैगज़ीन में अंदर रिपोर्ट पे, तो वो होती है आपकी रिपोर्ट, ठीक है। अब आप बोलोगे कि मैम हमें कॉलेज का नेम क्या मेंशन करना है, क्या हमारा सेंटर जो पड़ा है वही लिख दें? नहीं, आप जिस कॉलेज के स्टूडेंट हो अगर आप रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट हो तो जो आपका कॉलेज है, ज़ाकिर हुसैन है, माता सुंदरी है, लक्ष्मीबाई है, रामजस है, कोई भी है, वो कॉलेज का नेम आपको मेंशन करना है, ठीक है। रामजस कॉलेज न्यू दिल्ली इतना। और अब आते हैं सोल के बच्चे। तो सोल के बच्चों को जो लिखना है वो Delhi university school of open learning ही लिखना है, ठीक है। इसके अलावा आप कुछ और नहीं लिखेंगे। एन सी वेब के बच्चे दिल्ली यूनिवर्सिटी एन सी वेब लिखेंगे। एन सी वेब का नाम आप अगर ओपनली लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो। अब आता है ये, ठीक है, ये भी फिनिश हो गया। अब आते हैं आपके वो चीज़ जो आपसे पूछे जाती हैं एक छोटे-छोटे लाइंस के अंदर, ठीक है। तो ये वाली है कि explain each is not more than thirty words, ठीक है। मोर की स्पेलिंग में आर गायब हो गया, वो मोर उड़ता उड़ता अपने पैरों में दबाकर आर ले गया। तो इसको तीस वर्ड से ज़्यादा नहीं लिखना। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड क्या होता है वो, साइन लैंग्वेज क्या होती है वो, news report, multimedia, blog, PDF, cyber space, online advertising, inbox message, coding, video conferencing, magazine, ठीक है। अब एक बात चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, सोशल Media से रिलेटेड कोई भी चीज़ आपकी आ सकती है, कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। आप बहुत एडवांस हो, सोशल Media का तो सब पूछ लो, फिल्मों का सब पूछ लो, लेकिन पढ़ाई वढ़ाई कुछ आती नहीं है, है ना। खैर चलो मजाक था, सीरियसली मत हो जाना बहुत। तो अब ये जो था आपका, ये सब कुछ मैंने क्लियर कर दिया। होप्स हो कि किसी क्वेश्चन में आप लोगों को डाउट नहीं रहा हो। मैंने कोशिश की है कि मैं आंसर्स को भी इसके अंदर एक्सप्लेन कर दूं। बाकी अगर आप लोग आंसर समझकर अपना आंसर लिखने की प्रैक्टिस कर रहे हो तो वो मुझसे Telegram पे ज़रूर शेयर करना, और हो सके तो बहुत सारे बच्चे व्हाट्सएप में ग्रुप में भी ऐड हैं तो वो मुझे व्हाट्सएप पे भी भेज सकते हैं, ताकि मैं आपका वो चीज़ पढ़ के क्लियर कर सकूं कि हाँ जी बच्चे ने जो लिखा है बिल्कुल सही लिखा है, और पेपर में लिख कर आएगा तो मार्क्स अच्छे मिलेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। सो ये वीडियो को इस, इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि सभी बच्चों को मार्क्स अच्छे मिल सकें और उनको आंसर राइटिंग भी आ सके कि किस तरीके से आंसर राइटिंग हमें करनी है। बाकी जो है आप लोग मुझे बताइए कि आपको और किस सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए, सो आप वो मुझे ज़रूर बताना कमेंट में या Telegram पे। बाकी मैं आप लोगों को कोशिश करूंगी कि इंग्लिश और हिंदी बोथ मीडियम में आपको प्रोवाइड कर सकूं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अदर आप लोगों को अगर पंजाबी के या अदर सब्जेक्ट्स के भी चाहिए तो I definitely try to provide your according to questions, sorry subject your questions, ठीक है। सो होप सो डाउट नहीं हो, इनकेस कोई भी हो तो अगेन बोल रही हूँ कि कमेंट या Telegram पे ज़रूर पूछना, कुछ चीज़ गलत लिख कर मत आना मेहरबानी करके। Okay, so thanks for the watching and best of luck all.